Hello friends, online Navya academy में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज से मैं आपके साथ उत्तराखंड प्रैक्टिस टेस्ट की आज अब आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ और उसके आपके साथ प्रिपरेशन करने वाला हूँ। जो भी क्वेश्चंस अभी तक एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं उनका आज आपके साथ डिस्कस करूँगा, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। साथ ही अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि ऑल का नोटिफिकेशन आप ऑन कर लें, जो भी वीडियो जैसे अपलोड करता हूँ आप तक पहुँच सके। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप आपको बताना चाहूँगा कि इससे पहले मैं आपके साथ क्वेश्चन डिस्कस कर चुका हूँ, वहाँ पे मैं आपके साथ टॉपिक वाइज क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूँ। लेकिन टॉपिक वाइज हमारे जो है टॉपिक पे सेम एक ही टॉपिक पे सारे क्वेश्चंस होंगे, लेकिन जो अभी प्रैक्टिस सेट अब आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ इनमें साथ साथ ही, तो इसमें मैं आपके साथ अलग अलग तरीके से, जैसे कि पिछले एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चंस हैं या फिर अलग अलग टॉपिक से यहाँ पे क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। तो अब हमारे प्रैक्टिस टेस्ट, टेस्ट सीरीज़ भी स्टार्ट हो चुकी है और टॉपिक वाइज भी चल रहा है, तो उत्तराखंड का होल सिलेबस मैं आप आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। तो बने रहिए वीडियो के साथ और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखेंगे। चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, उत्तराखंड में सूचना अधिकार अधिनियम कब लागू हुआ था? तो उत्तराखंड में सूचना का अधिकार जो था वो कब लागू हुआ था? ठीक है, मतलब आई टी आर जो, आई आर टी जो था, ठीक है, या आर टी आई इसको हम बोल सकते हैं, ठीक है, R T I right to information, R T I, ठीक है। तो आर टी आई की यहाँ पे बात हो रही है, तो आर टी आई जो कब घोषित किया गया है, कब लागू किया गया था? तो 12 अक्टूबर 2005 को उत्तराखंड में हुआ था। दोस्तों, अगर आपके पास भारत का क्वेश्चन आता है कि भारत में कब किया गया था, तो 1 अप्रैल 2005 को भारत में किया गया था। उत्तराखंड राज्य सूचना आयोग का गठन कब किया गया था? तो उत्तराखंड राज्य सूचना आयोग का जो गठन किया गया था वो किया गया था 3 अक्टूबर 2003 को, ठीक है। उत्तराखंड राज्य सूचना आयोग जो होता है, इसका जो मुख्य अधिकारी होता है वो मुख्य सूचना आयुक्त होता है। कौन होता है? मुख्य सूचना आयुक्त होता है, और साथ इसके साथ अलग-अलग आयुक्त होते हैं जिसकी नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है। उत्तराखंड के प्रथम, प्रथम सूचना आयुक्त कौन थे? तो उत्तराखंड के प्रथम सूचना आयुक्त कौन थे? तो इसका ऑप्शन नंबर ए ही यहाँ पे आपके पास राइट आंसर हो जाएगा, आर एस टोलिया। कौन थे? आर एस टोलिया जी थे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे। देखिए, अगर देखिए फर्स्ट जो थे आर एस टोलिया थे, दूसरे थे न-, अ, नृप सिंह नपसियाल। लेकिन आपको फर्स्ट याद रखना और प्रेजेंट टाइम याद रखना। जब क्रम की जब बात आती है तो आपको पहला याद होना चाहिए और जो करंट का होना चाहिए, दोनों चीज़ आपको याद होनी चाहिए। तो वर्तमान में कौन है, अ, मुख्य सूचना आयुक्त? तो वह है शत्रुघ्न सिन्हा, ठीक है। सूचना आयुक्त का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो 5 वर्ष का होता है। उत्तराखंड में लीसा निकालने का कार्य कब शुरू किया गया था? तो उत्तराखंड में लीसा निकालने का जो कार्य शुरू किया गया था 1916 में। उत्तराखंड में सबसे पुराना लोक वाद्य यंत्र कौन सा है? तो उत्तराखंड का सबसे पुराना लोक वाद्य यंत्र जो है वो है ढोल, ठीक है। तो ढोल के साथ दूसरा क्या होता है? धमाऊ, हुड़की और डौर। तो यहाँ पे आपके पास मेन ऑप्शन क्या आ जाएगा? ढोल।
डौर थाली का प्रयोग कब किया जाता है? तो डौर थाली का जो प्रयोग किया जाता है वो जागर में किया जाता है। झुमेलो भी एक प्रकार का नृत्य है, नृत्य में तो होता ही है। नृत्य में वैसे अक्सर किस चीज़ का यूज होता है? हुड़की जो होता है उसका यूज होता है। लेकिन जागर जब नृत्य होता है तो उसमें क्या होता है? हुड़की और डौर दोनों का होता है। तो यहाँ पे डौर का पूछा है तो यहाँ पे क्या होगा? हुड़की, यानी कि डौर का जो प्रयोग होता है वो जागर में होता है। उत्तराखंड में हिंदी लोकोक्तियों को क्या कहा जाता है? तो हिंदी जो लोकोक्तियाँ मुहावरे होते हैं उनको बोलते हैं औखाना या पौखाना, ठीक है, या आण मैण भी बोलते हैं उसको, ठीक है, क्या बोलते हैं? आण मैण भी बोलते हैं, ठीक है, आणा मैणा भी बोलते हैं इसको, ठीक है। तो यानी कि ए और बी आपके पास, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नाइन्थ क्वेश्चन है, पंचकेदारों में सबसे ऊंचाई पर मंदिर स्थित है। तो पंचकेदारों में सबसे ऊंचाई पर कौन सा मंदिर स्थित है? वो है तुंगनाथ। तो तुंगनाथ ऐसा धार्मिक स्थल है जो कि उत्तराखंड का सबसे ऊंचाई पर स्थित स्थल है, ठीक है। दोस्तों कई बार यहाँ पे क्वेश्चंस आपके पास इस तरीके से पूछा जाता है कि जैसे कि अब तुंगनाथ, जैसे आप इसने बोला कि तुंगनाथ में यानी कि सबसे ऊंचा पूछा है तो तुंगनाथ, तो कई बार ये पूछा जा पूछ सकता है कि तुंगनाथ में शिव के कौन से भाग की पूजा होती है, केदारनाथ में कौन से भाग की पूजा होती है, मदमहेश्वर नाथ, कल्पेश्वर नाथ, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चंस कई बार पूछे जाते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको ध्यान रखना है, इसमें सबसे पहले देखिए केदारनाथ में जो होती है वो शिव के पृष्ठ भाग की पूजा होती है। केदारनाथ में शिव के पृष्ठ भाग की पूजा होती है। तुंगनाथ की अगर बात करें तो यहाँ पर भुजाओं की पूजा होती है, ठीक है, भुजाओं की पूजा होती है। मदमहेश्वर नाथ की बात करें तो मदमहेश्वर नाथ में जो पूजा होती है वो नाभि की पूजा होती है। किसकी होती है? नाभि की पूजा होती है। कल्पेश्वर नाथ में कल्प का जो बाल का पर्यायवाची है कल्प, तो यानी कि कल्पेश्वर मतलब जो इसकी पूजा होती है यानी कि केश है ना, केश या बालों की पूजा होती है यहाँ पे। तो केश हो गया, कल्प हो गया, ये सब बाल के पर्यायवाची होते हैं। तो कल्पेश्वर नाथ में बाल की पूजा होती है। और पंच केदार के बाद लेकिन हम तो यहाँ पे चार ही केदार डिस्कस किए हैं। पांचवा कौन है? रुद्रनाथ। रुद्रनाथ में भगवान शिव के रौद्र मुख की पूजा होती है, ठीक है। तो वहाँ पे किसकी पूजा होती है? मुख की पूजा होती है। अब बात आती है यहाँ पे कि इनके डिस्ट्रिक्ट की बात आती है कि कौन सा किस डिस्ट्रिक्ट में है। तो ध्यान रखिए एक कल्पेश्वर नाथ और एक रुद्रनाथ, ठीक है। कल्पेश्वरनाथ और रुद्रनाथ चमोली में है, बाकी केदारनाथ, तुंगनाथ और मदमहेश्वरनाथ रुद्रप्रयाग में है, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है। उत्तराखंड उत्थान परिषद का गठन कब हुआ था? तो उत्तराखंड उत्थान परिषद का गठन हुआ था तीस इकतीस मई उन्नीस सौ अट्ठासी को। ऑप्शन नंबर ए आपके पास आंसर हो जाएगा। किसने उत्तराखंड उत्थान परिषद का गठन किया था, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो किया है शोभन सिंह जीना ने। किसने किया है? शोभन सिंह जीना ने इसका, जीना जी जो थे उन्होंने इसका उत्तराखंड उत्थान परिषद का गठन किया था। श्रीदेव सुमन कब शहीद हुए थे? तो श्रीदेव सुमन जो शहीद हुए थे तो 25 जुलाई 1944 को चौरासी दिन की लंबी भूख हड़ताल के बाद श्रीदेव सुमन का निधन हुआ था। और इसी उपलक्ष्य में श्रीदेव सुमन के जन्म दिवस को या निर्वाण दिवस या मृत्यु दिवस को वृक्षारोपण दिवस के नाम से मनाया जाता है। क्या था? वृक्षारोपण दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्लियर।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट इलेवंथ क्वेश्चन हमारे हो गया। ट्वेल्थ क्वेश्चन आपके पास है, अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन किस वर्ष किया गया था? तो अल्मोड़ा अखबार का जो प्रकाशन जो हुआ था वो 1871 में हुआ था, ठीक है। अब अल्मोड़ा अखबार की अगर हम बात करें तो भारत का ये दूसरा अखबार था, भारत का दूसरा अखबार था, सेकंड। देखिए अलग अलग टाइप फैक्ट्स देखिए आप यहाँ पे। भारत की बात करें तो भारत में पहला अखबार कौन था? बंगाल गजट, है ना। लेकिन अगर भारत का दूसरा जो अखबार की अगर हम बात कर रहे हैं, ये साप्ताहिक अखबार की बात करें तो वो था अल्मोड़ा अखबार, तो भारत का दूसरा था। यूपी की बात करें तो यूपी का पहला था, क्योंकि तब तो उत्तराखंड नहीं बना था ना, अठारह सौ इकहत्तर की बात हो रही है यहाँ पे, तब उत्तराखंड नहीं बना था, तो उत्तराखंड यूपी का फर्स्ट था। और हम उत्तराखंड की भी बात करें तो उत्तराखंड का जो था ये, ये पहला कुमाऊनी अखबार था, ठीक है। अल्मोड़ा अखबार उत्तराखंड का पहला कुमाऊनी अखबार था। क्या था? उत्तराखंड का पहला कुमाऊनी अखबार था। अब इसके बाद पहला कुमाऊनी अखबार था, तो इसमें क्या हुआ कि उन्नीस सौ अठारह सौ इकहत्तर में जो इसके अल्मोड़ा अखबार का जो प्रकाशन किया था वो बुद्धि बल्लभ पंत ने किया था। किसने किया था? बुद्धि बल्लभ पंत ने किया था। किसने किया था? बुद्धि बल्लभ पंत ने इसका आ, जो किया था प्रकाशन किया था। और कई दिन, कई टाइम तक वो इसका प्रकाशन करते रहे, ठीक है। और जब उसकी इनकी मृत्यु हो गई 1913 में, इनकी मृत्यु के बाद ये जो कार्यभार जो था अल्मोड़ा अखबार चलाने का, ये कार्यभार आ गया अब बद्रीदत्त पांडे के पास। किसके पास आ गया था? बद्रीदत्त पांडे के पास आ गया था। अब बद्रीदत्त पांडे जो थे वो तीखे रुख के व्यक्ति थे, तो उन्होंने कुल्ली बेगार से लेकर और जो कि बहुत सारी चीज़ों घटनाओं के जो उस समय घटनाएँ हो रही थी, तो उस चीज़ को उन्होंने क्या किया था, अखबार में छाप दिया था, अल्मोड़ा अखबार में प्रकाशित कर दिया था। और कहते हैं कि जो लोमस जो थे डिप्टी कमिश्नर उस टाइम पे थे, डिप्टी कमिश्नर लोमस के खिलाफ भी इन्होंने यहाँ पे क्या कर दिया था, कई कई चीज़ें यहाँ पर लिख दी थी, इसमें अखबार में दे दिया था। जो भी उनका कुरूप जो था, जो कुनीतियाँ थी या गलत तरीके से जो भी वो करते थे कामों को, जो भी कर रहे थे लोमस जी, तो उन्होंने उसमें इसको छाप दिया था अल्मोड़ा अखबार में, जिससे नाराज़ होकर जो फिर कि उनका नाम खराब हो चुका था अखबार में, तो सारे भारत में उनकी थूथू, उनके नाम पे थूथू होने लगी थी। तो उन्होंने क्या किया, 1918 में अपना गुस्सा हम कह सकते हैं उसको निकालने के लिए उन्होंने 1918 में अल्मोड़ा अखबार को बंद कर दिया। अब बद्रीदत्त पांडे यहाँ कहाँ रुकने वाले थे, ठीक है, लेकिन उन्होंने जैसे ही अल्मोड़ा अखबार बंद हुआ, उन्होंने 1918 में फिर से एक नया अखबार निकाला जिसको बोलते हैं शक्ति के नाम से एक नया अखबार का संपादन किया। देखिए दोस्तों, यहाँ पे जब अल्मोड़ा अखबार की बात यहाँ पे हो रही थी 1918 में, तो एक हज़ार रुपये जो दंड के रूप में उन्होंने कह सकते हैं कि एक पनिशमेंट या जुर्माने के तौर पर भरने को कहा था अल्मोड़ा अखबार को, तो उस समय इस चीज़ को ना हो पाया और उन्होंने उसको बंद कर दिया था, ठीक है। तो फिर बाद में 1918 में ही अल्मोड़ा अखबार की जगह पर फिर से जब 1918 में अल्मोड़ा अखबार बंद कर दिया गया तो बद्रीदत्त पांडे ने फिर से एक नया अखबार निकाला और उसका नाम था शक्ति अखबार, उन्होंने यहाँ पर किया था, ठीक है। इसीलिए जो बुद्धि बल्लभ पंत को कहा जाता है उसको शक्ति का पितामह भी उनको कहा जाता है, ठीक है। तो उनके शक्ति के हिसाब से अब इसने जब इवन इसमें के बाद बहुत सारे नारे उनके लिए लगाए गए, लोमस के खिलाफ लगाए गए, जैसे कि उसमें एक प्रसिद्ध जो था नारा था जब अल्मोड़ा अखबार बंद हुआ था, एक गोली के तीन शिकार, मुर्गी कुली और अल्मोड़ा अखबार, ठीक है। तो मुर्गी कुली बेगार प्रथा, ठीक है, अल्मोड़ा अखबार, तो सारे उस समय को घटना को बंद करना पड़ा। वैसे 1921 में फिर गोली बेगार प्रथा का अंत हुआ था, ठीक है, लेकिन फिर क्योंकि जो शक्ति जो समाचार पत्र था उसने जन जागृति के रूप में, एक राजनीतिक चेतना के रूप में बहुत बड़ा काम वहाँ पे किया हुआ है, ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट उस समय वो रहा करता था, ठीक है। सल्ट की घटना कब हुई थी? तो सल्ट की घटना 5 सितंबर 1942 को हुई थी, जिसको क्या कहते हैं, कुमाऊं का बारदोली के नाम से भी जाना जाता है सल्ट क्षेत्र को, ठीक है। कत्यूरी वंश का संस्थापक कौन था? बसंत देव कत्यूरी वंश का संस्थापक था। कौन था? कत्यूरी वंश का संस्थापक। फ्रेंड्स, इतिहास के जो भी मैं आपके साथ टॉपिक लेके चलूँगा वो आपके साथ लेक्चर के हिसाब से लेके चलूँगा और साथ ही उनमें क्वेश्चंस भी डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं फिफ्टींथ क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने अनासक्ति योग टीका कहाँ पर लिखी थी? तो ऑब्वियसली कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो वो लिखा है कौसानी में लिखा है। पेशावर नायक के नाम से किसको जाना जाता है? ये तो हर किसी के पास क्वेश्चन कई बार क्वेश्चन पूछा जा, पूछा जा चुका है और इसको जो है वीरचंद्र सिंह गढ़वाली। स्कंद पुराण में गढ़वाल के लिए कौन सा शब्द का प्रयोग किया गया? तो स्कंद पुराण में गढ़वाल को केदारखंड और कुमाऊं को मानसखंड का मानसखंड कहा गया, ठीक है। और पूरे उत्तराखंड की बात अगर करें तो उसको हिमवंत नाम दिया गया है। कालिदास द्वारा वर्णित कण्वाश्रम जो है किस नदी के तट पर स्थित है? तो कालिदास द्वारा कालिदास द्वारा जो वर्णित जो कण्वाश्रम है वो मालिनी नदी के तट पर है। और वर्णित की बात यहाँ पे हो रही है तो इसका वर्णन जो है वो अभिज्ञान शाकुंतला में मिलता है। अभिज्ञान शाकुंतलम जो है वो कालिदास के एक प्रमुख महाकाव्य है जिसकी रचना उन्होंने इसी आश्रम में कण्वाश्रम में बैठकर ही की थी। अभिज्ञान शाकुंतलम जो कण्वाश्रम में जो इसकी रचना की गई है अभिज्ञान शाकुंतलम की, तो ये शकुंतला और दुष्यंत की प्रेम कथा का वर्णन इसमें किया गया है। शकुंतला और दुष्यंत की प्रेम कथा का वर्णन किया था, जिनके पुत्र भरत के नाम पर ही भारत का नाम पड़ा है, ठीक है, हमारे देश का नाम भारत पड़ा है, ठीक है। तो उनके शेरों के दांत गिनने की कहानी आपने सुनी होगी। तो कण्वाश्रम में जो लिखित है अभिज्ञान शाकुंतलम में जो कण्वाश्रम का वर्णन मिलता है, तो अभिज्ञान शाकुंतलम जो कालिदास की जो रचना है वो शकुंतला और दुष्यंत की प्रेम कथा पर आधारित है, ठीक है। निम्न में से कौन, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, निम्न में से कौन उत्तराखंड के इतिहासकार नहीं है? हरि सिंह, हरिकृष्ण रतूड़ी, बद्रीदत्त पांडे बिल्कुल हैं, चंद्र सिंह गढ़वाली, शिव प्रसाद डबराल भी बिल्कुल हैं। तो यानी कि चंद्र सिंह गढ़वाली नहीं है क्योंकि स्वतंत्रता संग्राम सेनानी रहे हैं, ठीक है। अशोककालीन शिलालेख राज्य के किस स्थान पर स्थित है? तो अशोककालीन शिलालेख, देखिए फ्रेंड्स अगर आपके पास डिस्ट्रिक्ट आता है तो आपके पास बेजल डिस्ट्रिक्ट देहरादून हो जाएगा, लेकिन स्थान की बात यहाँ पे कर रहा है तो कालसी यहाँ पे ऑप्शन में है, तो हम कालसी ही यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो कालसी में उत्तराखंड जो है, तो कालसी कहाँ पर स्थित है? यमुना और टोंस नदी के संगम पर स्थित है, जहाँ पर आ, अशोक का क्या है, एक शिलालेख है कालसी में, ठीक है। निम्न में से कुमाऊं का बारदोली किसे कहा जाता है? मैं भी ऊपर आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ, सल्ट क्षेत्र को कहा जाता है। अल्मोड़ा अखबार का संपादन किसने किया था? बुद्धि बल्लभ पंत ने किया था, ठीक है। कब किया था? अठारह सौ इकहत्तर में। बाद में 1918 में उन्होंने इसको बंद कर दिया था और 1918 में फिर से बद्रीदत्त पांडे ने इसकी जगह पर कौन सा अखबार निकाला था? शक्ति निकाला था। कौन सा निकाला था? शक्ति समाचार पत्र निकाला था, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन है, थांगला जो दर्रा है वो किस जनपद में स्थित है? देखिए मैंने आपको पहले ही बताया कि मैं यहाँ पे आपके पास ओवरऑल क्वेश्चन डिस्कस करूंगा प्रैक्टिस सेट में, ठीक है। बाकी जो आपके टॉपिक वाइज जो आने वाले हैं, दर्रे, ग्लेशियर, ग्लेशियर के बारे में पहले वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, आप देख सकते हैं वहाँ पे दर्रों के बारे में क्वेश्चन फिर से आपके साथ डिस्कस करूँगा, ठीक है। तो जो थांगला दर्रा है वो किस जनपद में स्थित है? वो उत्तरकाशी में स्थित है, ठीक है। खतलिंग ग्लेशियर किस जनपद में स्थित है? तो टिहरी में स्थित है। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपके साथ पहले भी इसके ग्लेशियर हो गया, झील हो गया, ताल हो गया, इन सब से रिलेटेड वीडियो पहले ही ट्रिक के माध्यम से आपके साथ लेक्चर वीडियो अपलोड कर चुका हूं। अब मैं आपके साथ क्वेश्चंस भी डिस्कस करूंगा, लेकिन अभी हम मैंने जैसे आपको पहले बताया था कि अब जो प्रैक्टिस सेट हम यहाँ पे चलाने वाले हैं उसमें मैं टोटली हम सारे चीज़ों को कवर करने वाले हैं, ठीक है। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन मैं पर डे आपके साथ डिस्कस करूँगा। क्यों? क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए, ठीक है। नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आपके पास है, गढ़वाल पेंटिंग्स की रचना किसने की? तो गढ़वाल पेंटिंग्स ऑब्वियसली बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है, मुकुंदी लाल ने की है, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट आपके पास क्वेश्चन पेपर आपके पास ये होने वाले हैं। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश करें और वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। मिलता हूँ जल्दी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।